नमस्का दोस्तों मेरा नाम है दिया और आज हम बात कर रहे हैं बुक Immortals of Meloha की इस उपन्यास की कहानी भगवान शेट के जीवन से प्रेरित है लेकिन इसमें उन्हें एक सामानी आदमी की रूप में दिखाया गया है सारी खटनाएं आदी कालपनिक है इससे लिखा है ओथर अमीश्ट रुपाथी ने बहुत समय पहले जब राम राजा हुआ कट्टे थे तो उन्होंने मेलुहा नाम का राजे बसाया यह जम्मू काश्मीर, हिमाचल, पंजाब, हर्याना, राजिस्तान तक फैला हुआ था राम के बाद बहुत सी पेडिया आती गई और मौजूरा स उनकी सरस्वती नाम की नदी धीरे-धीरे सूख रही थी अभी वेलों के संकट से उभरने का प्रयास कर ही रहे थे कि उन्हें खबर मिलती है कि चंद्रवंशी राजा ने उन पर हमला कर दिया है चंद्रवंशी सामरा जोत्ता प्रदेश से लेकर पश्चिम बंगाल तक फै उनसे निपटने के लिए राजा दक्ष अपने दूद को संदेश देकर टिबद भीजते हैं दूद वहां गुना ट्राइब के मुख्या से मिलता है जिसका नाम शिवा था दूद राजा का संदेश शिवा को देता है राजा दक्ष ने शिवा से आगरह किया कि वे अपने लोगों के साथ सूरीवन्षियों की मदद करने के लिए मेलोहा आई शिवा इसके लिए तियार हो जाते हैं वे अपने दोस्तों वीरभत्र कृतिका नंदी और अन्य लोगों के साथ मेलोहा के लिए चल पढ़ते हैं सबसे पहले वे श्री नगर शहर में पहुंचते हैं वहां उन्हें आयूर्वती नाम की महीला मिलती है जो मेलुहा की लोगों की प्रमुख चिकित्सक होती है वही उन सबका स्रागत करती है शिवा और उसके साती मेलुहा की भविता देखकर दंग रह जाते हैं जब राज को सब लोग सो जाते हैं तो अचानक सबको तेज बुखार जकर लेता है आयूर्वतियन सबका अपचार करती है लेकिन वह देखती है कि शिवा को कोई पुखार नहीं हुआ लेकिन उनका गला नीला पढ़ गया है यह देखकर आयुर्वती को लगता है कि शायद शिवा ही नीलकंट हैं वे शिवा को बताती है कि बहुत पहले एक भविशिवानी हुई थी जिसके अनुसार एक दिन नीलकंट मेलुहा आएंगे और यहां क सुद्ек को लोगों की रक्षा करेंगे चब मेलुहा के लोग शिवा की नीले गले देखते हैं तो खुशी से उनहीं नीलकंट गोशित कर देते हैं फिर वें नुन्हें मेलुहा की राजधानी देव गिरेर्म ले जाते सब लोग वहां राजा दक्ष से मिलते हैं और उनके किले में रहने लगते हैं एक ते शिवा पास के भाड़ी पर गूमने जाते हैं वहां मंदिर में उन्हें एक बेहत सुन्दर लड़की दिखती है वे पहली ही नजर में उसके प्यार में पढ़ जाते हैं वे नंदी से उस पुराने जन्म के पापों के कारण उसे अच्छूत माना जाता था इसलिए उसकी शादी भी नहीं हो सकती थी शिवा सती से बात करने की कोशिश करते हैं लेकिन वह उन्हें अपने पास आने से मना कर देती हैं शिवा मन ही मन फैसला कर लेते हैं कि उससे शादी करके ही रहे इसके बाद डक्ष शिवा की चंद्रवंशियों द्वारा किये जारे छल कपट वाले युद्ध के बारे में बताते हैं वे शिवा को अपने इन्वेंटर ब्रहस्पती से भी मिलवाते हैं एक दिन ब्रहस्पतियों सबको माउंट मंदार, मंदार परवत लेकर जाते हैं और वहां दिखाते हैं कि किस तरह से सोमरस बनाया जाता है सोमरस की वज़े से मेलुहा के लोग कई सालों तक सस्त और जीवित रहते थे एक दिन डक्ष सिववा से कहते हैं कि मेलुहा के बाकी के राज में घूमें और लोगों से मिलें ताकि वे अपने रक्षप नील कंट को देख पाएं इससे उनका मनवल बहुत बढ़ जाएगा इसके बाद शिवा बाकी लोग सती, वीरभद्र, कृतिका, नंदी, ब्रहसपती और परवतीश्वर के साथ मेलुहा के शेहरों की आत्रा के लिए निकल पड़ते हैं जहां जहां से शिवा जाते हैं, लोग उनको देखकर खुश हो जाते हैं, उनका भविस्वागत करते हैं और नाच काने का आयोजन करते हैं लेकिन एक दिने का आदमी शिवा की निंदा करता है कि वे अच्छूत विक्रम सती के साथ कैसे गूम रहा है लेकिन शिवा कहते हैं कि सती पवित्र है लेकिन इसके लिए सती की अगनी परीक्षा ली जाती है सती अगनी परीक्षा में सफल हो जाती है बाद में उस आदमी को मानने की वज़े वे उसे माफ कर देती है एक दिनी गाव में पहुँचते हैं अचानक से नागा सैनिक उन पर हमला कर देते हैं इस हमले में एक अगनी बांड शिवा की तरफ आता है लेकिन उन्हें बचाने के लिए सती बीच में आ जाती है जिसकी वज़े से वे घायल हो जाती हैं उसे जल्दे से देव नागरी ले जाया जाता है शिव आयुर्वती से आग्रह करते हैं कि सती को सुम्रस देकर बचा लें धीरे धीरे सती ठीक भी हो जाती है एकते शिवा दक्ष से आग्रह करते हैं कि सती की शादी उन से कर दे और सती को विक्रम की सजा से मुक्त कर दे दक्ष इसके लिए मान जाते हैं और उन दिनों की शादी कर देते हैं उनके साथ साथ वीर भद्र और कृतिका की भी शादी कर दी जाती है एक सुबा मेलुहा की लोगों को बहुत बड़ा धमाका सुनाई दिया था सिने माउंट मंदार के कारखानों को उड़ा दिया था सब लोग वहा पहुँचते हैं शिवा को वहाँ नागा सैनिकों के पैचान चिन्हे मिलते हैं इससे उन्हें पता चलता है कि ये सब चंद्रवंशियों का किया धरा है इसके बाद शिवा चंद्रवंशियों पर हमला की घोशना कर देते हैं मेलोहा की सारी सेना को लेकर शिवा चंद्रवंशियों के छेतर में पढ़ने वाले स्वधीप पहुचते हैं वहां दोनों सेनाए एक दूसरे से भीड़ जाती हैं और भयंग कर युद्ध हो जाता है लेकिन अंत में चंद्रवंशियों के राजा और उसकी बेटी आनंद मई को अरेस्ट कर लिया जाता है और दक्षि के सामने लाया जाता है जब चंद्रवंशी राजा शिवा को देखता है तो क्रोधित हो आनंद मई शिवा को बताती है कि उनके यहां भी भविश्यवानी हुई थी जिसके अनुसार लील कंठा कर उनकी रक्षा करेंगे यह सुन कर शिवा को हैरानी होती है इसके बाद चंद्रवंशी राजा और उसकी बेटी को जेल में डाल दिया जाता है लेकिन इसके पश्यात शिवा धर्म संकट में पढ़ जाते हैं उन्हें आत्मे गलानी होने लगती है उन्हें लगता है कि क्या उन्होंने युद्ध करके पाप किया है क्या उन्होंने चंद्रवंशीयों की रक्षा करनी चाहिए थी इस सबसे वे काफी परिशान हो जाते हैं अपनी परिशानी का हल दूरने के लिए एक दिन वे अयोध्या जाने का फैसला करते हैं जो स्वधीप में ही पढ़ती थी और यहां राजा राम का मंदिर था वे सती को लेकर वहां पहुँचते हैं शिवा सती को बहार छोड़ कर राम के मंदिर में जाते हैं और वहां एक तपस्वी से मिलते हैं तपस्वी उन्हें धर्म कर्म भाग ये जीवन के मकसद आदी के बारे में बहुत कुछ बताते हैं जब शिवा मंदर से बाहर आते हैं, तो उन्हें एक चीक सुनाई देती है। वे देखते हैं कि एक नागा सैनिक ने सती को पकर लिया था और वे उसे मानने ही वाला था। इतने में शिवा सती को पचा लेते हैं। इस ओडियो बुक के लिए इतना ही। अगर आपको ओडियो बुक अच्छी लगी तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं। और अगर इसमें कुछ तुरुटी महसूस हुई तो भी आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। और ऐसी ओडियो बुक सुनने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें।